Hello students, in this video we'll do chapter 1 Understanding Diversity class 6th. Diversity क्या होता है स्टूडेंट्स? Diversity होता है अनेकताएं। भारत जो है ये अनेकताओं का देश है। यहाँ पे काफ़ी सारी भाषाएं, रिवाज, रीति रिवाज, परंपराएं, अलग अलग प्रकार के वस्त्र, भोजन देखने को मिलता है। इसीलिए भारत को विविधताओं का देश भी कहते हैं। It is a land of diversity. तो कुछ इस प्रकार हमारा ये चैप्टर है। आइए इसके क्वेश्चन आंसर, Wordmeaning और exercise करते हैं। We shall begin with word meaning. Diversity अनेकताएं, रीजनल प्रांतीय, कल्चरल सांस्कृतिक, रिलीजियस धार्मिक, यूनिटी एकता, इनक्रेडिबल अविश्वसनीय, कम्युनल सांप्रदायिक। जैसे आजकल के नेता जो होते हैं ये अपना वोट बटोरने के लिए सांप्रदायिक दंगे फसाद करवाते हैं। रियॉट्स दंगे फसाद, रिसोर्सेस संसाधन, जो हमारे प्रकृति में काफ़ी सारे रिसोर्सेस संसाधन होते हैं, जैसे हवा है, पानी है, मिट्टी है, ये हमारे नेचुरल रिसोर्सेस हैं, प्राकृतिक संसाधन हैं। फेमाइन अकाल, अकाल होता है जब खाने की कमी हो जाती है, सूखा हो जाता है तो हम उसको अकाल कहते हैं, फेमिन कहते हैं। ड्रॉट सूखा, पानी की कमी के कारण जो खेत होते हैं वो सूख जाते हैं, ज़मीन में दरारें पड़ जाती हैं तो हम उसको ड्रॉट कहते हैं। जियोग्राफिकल भौगोलिक, कम्युनिटी संप्रदाय, ट्रेडिशंस परंपरा, कस्टम्स रिवाज। ट्रेडिशन लिखेंगे तो परंपरा, ट्रेडिशंस होगा तो परंपराएं। फ्रीडम स्ट्रगल स्वतंत्रता का संघर्ष, स्वतंत्रता पाने के लिए जो हमारे आ, पहले के फ्रीडम फाइटर्स रहे हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा संघर्ष किया, स्ट्रगल किया। स्वतंत्रता सेनानियों ने अपने जान की भी आहुति दी। सिंबल चिन्ह, इंडिपेंडेंस आज़ादी। सो ये Wordmeaning थे इस चैप्टर के students. Now we shall start question answer. First question है, draw up a list of different festival celebrated in your locality. आपके इलाके में जितने भी त्यौहार मनाए जाते हैं उनके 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 बारे में लिखिए, उन त्योहारों के नाम लिखिए। Which of these celebrations are shared by members of different regional and religious communities? और जो आप लोग ये त्यौहार मनाते हो इनमें से ऐसे कौन से त्यौहार हैं जो और भी अलग धर्म के लोग मनाते हैं? सो, आपका आंसर होगा Diwali, Holi, Christmas, Lohri are celebrated in my locality. Holi, Diwali, Christmas are celebrated by other members of different religions also. मतलब आपके आस पड़ोस में आप काफ़ी सारे त्यौहार मनाते होंगे, आप उनके नाम भी लिख सकते हो। और इसमें से कुछ ऐसे त्यौहार हैं जो भारत के हर कोने में मनाया जाता है या किसी भी धर्म के लोग वो उसको मनाते हैं, जैसे होली, जैसे दिवाली, जैसे क्रिसमस, ये भारत के सभी हिस्सों में मनाए जाते हैं।
What do you think living in India with its rich heritage of diversity adds to your life? हमारा जो भारत है ये विविधताओं का देश है, डाइवर्सिटीज़ का देश है। इसकी डाइवर्सिटिफाइड होने से, इसमें विविधताएँ होने से हमें हमारे लाइफ में क्या परिवर्तन आ रहा है, हमें इससे क्या फ़ायदा है? Living in India with its rich heritage help us. Bharat में भारत में काफ़ी सारी विभिन्नताएँ हैं और जब हम इस विभिन्नता वाले देश में रहते हैं तो हमें ये फ़ायदा होता है। हम काफ़ी सारी भाषाओं को सीख सकते हैं, हम काफ़ी सारे सभ्यता संस्कृति के बारे में जानते हैं, हम काफ़ी सारे खाने के बारे में जानते हैं, पंजाब का क्या खाना है, केरला में क्या खाना है, गोवा में क्या खाना है, सब जगह हम विभिन्न प्रकार के भोजन के बारे में जानते हैं। हम कस्टम्स, रीति रिवाजों के बारे में जानते हैं कि अलग अलग राज्य में अलग अलग रीति रिवाज को फॉलो किया जाता है और हम काफ़ी सारे वस्त्रों के बारे में भी जानते हैं। आपने देखा होगा आसाम के लोग कैसे वस्त्र पहनते हैं, पंजाब के लोग कैसे पहनते हैं, हरियाणा के कैसे पहनते हैं। तो हमें इन सब चीज़ों की जानकारी तभी हो पाई क्योंकि भारत में अनेकताएँ पाई जाती हैं। Do you think the term unity in diversity is an appropriate term to describe India? क्या आपको लगता है कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी जो ये फ्रेज़ है, अनेकता में एकता, हिंद की विशेषता, इससे ये भारत को बखूबी तरीके से दर्शाता है? What do you think Nehru is trying to say about Indian unity in the sentence quoted above from his book The Discovery of India? Jawaharlal Nehru ने एक किताब लिखी, उसका नाम था डिस्कवरी ऑफ इंडिया। उस किताब में जवाहरलाल नेहरू ने भारत की एकता के बारे में क्या बताया? इस प्रकार आपका ये प्रश्न तीन है। Yes, unity in diversity very well describes India. India is a land of different languages, customs, religions. Still, all Indians are united and moving ahead on the path of development. ये जो हमारा फ्रेज़ है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, ये भारत को बखूबी तरीके से प्रदर्शित करता है क्योंकि भारत विविधताओं का देश है। यहाँ पे अलग अलग प्रकार की भाषाएँ, रीति रिवाज, धर्म पाए जाता है, लेकिन इन सब की विविधताओं के बावजूद भी सभी भारतीय सभी भारतीय एक हैं, उनमें एकता देखने को मिलती है और सभी एक साथ होकर उन्नति के पथ पर आगे प्रोग्रेस करते हैं, प्रगतिशील वो होते हैं। Nehru in his book The Discovery of India had said that unity is deep inside every Indian and he believed it and even encouraged it. अब नेहरू जी ने अपनी किताब डिस्कवरी ऑफ इंडिया में लिखा कि जो एकता है वो भार, हर भारतीय के दिल में एकता है और हर भारतीय इस एकता पे यकीन करता है और इस एकता को बनाए रखने की कोशिश करता है और इसको, इसकी उन्नति के लिए, इस एकता को बनाने के लिए दिन प्रतिदिन वो प्रयासरत रहते हैं। तो इस प्रकार ये आपका आंसर है, answer number three.
Under, underline the line in poem sung after Jallianwala Bagh massacre which according to you reflects India's essential unity. Jallianwala Bagh हत्याकांड जो कि अमृतसर में हुआ था, जिसमें कि जनरल डायर ने अपने सेना को कहा कि वहाँ पे जितने सारे लोग थे उन सब के ऊपर उन लोगों ने गोली बरसाई, क्योंकि वो उनको दबाना चाहते थे, वहाँ पे शांति कायम करना चाहते थे। तो ये भारतीय इतिहास में एक बहुत दुखद घटना रही है जलियांवाला बाग। जलियांवाला बाग मैसेकर था जो नरसंहार था, उसके बाद भारतीयों ने एक गाना गाया। उस गाने में कौन सी ऐसी पंक्ति है जो ये बताती है कि भारतीयों में तब भी एकता मौजूद थी? The line the blood of Hindus and Muslims flows together today reflects India's essential unity. ये जो गाना उन्होंने गाया जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, उसमें एक लाइन थी कि हिंदू मुस्लिम का खून आज एक साथ बह रहा है। इस पंक्ति से पता चलता है कि उस समय भी सब लोगों के बीच में एकता थी, चाहे वो अलग-अलग धर्म के थे, अलग-अलग उनके रीति रिवाज थे, फिर भी उनके अंदर एकता तभी भी विद्यमान थी। Now students, these are few important question answers. What is diversity? Diversity क्या होता है? विविधताएं क्या होती है? अनेकताएं क्या होती है? Diversity in India means different languages, religions, festivals, customs, etc. Bharat में जो विविधताएं पाई जाती हैं, चाहे वो भाषा की हो, चाहे धर्म की हो, चाहे त्यौहार की हो, चाहे रीति रिवाज की हो, यही यहाँ की डाइवर्सिटी है, यही यहाँ की विविधता है। लिटिल तिब्बत, हम किस लिटिल तिब्बत के नाम से कौन जाना जाता है? लद्दाख। भारत का सबसे ठंडा डेजर्ट कौन सा है? लद्दाख। लद्दाख किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है? पश्मीना वूल के लिए। डिजोस क्या होता है? लद्दाख में डिजोस हम किसे कहते हैं? डिजोस होते हैं याक काउस। लद्दाख में जो याक काउस होते हैं उनको हम डिजोस कहते हैं। Which religion is followed by the Ladakh people? Ladakh के लोग किस धर्म का पालन करते हैं? बुद्धिज्म। लद्दाख में लोग बुद्ध धर्म का पालन करते हैं। केसर सागा क्या है? केसर सागा तिब्बत की नेशनल इपिक है, जैसे कि भारत की महाभारत है, हमारा नेशनल इपिक है, राष्ट्रीय ग्रंथ है, ऐसे ही तिब्बत देश का राष्ट्रीय ग्रंथ है केसर सागा। किसको गॉड्स ओन कंट्री के नाम से जाना जाता है? भगवान का खुद का देश के नाम से केरला को जाना जाता है। केरला में सबसे पहले कौन आए थे? केरला में सबसे पहले ज्यूइश और अरब के व्यापारी आए थे, ट्रेडर्स होते हैं व्यापारी। जो ओनम एक त्यौहार है जो कि केरला में मनाया जाता है, इस त्यौहार की खासियत है कि इसमें बोट रेस होती है, लंबी लंबी नौकाओं में नौकाओं में बैठ के लोग रेस लगाते हैं, ये इसकी खूबी है। भारत में क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी जो धर्म है उसको कौन लेके आया? Apostle of Christ Saint Thomas, T H O M A S. Apostle होता है प्रचारक, तो सेंट थॉमस के प्रचारक थे एक, वो भारत में क्रिश्चियनिटी को लेके आए। भारत का जो रास्ता है यूरोप से लेके, यूरोप से भारत का जो रास्ता है ये किसने डिस्कवर किया? ये डिस्कवर किया वास्को डगामा ने। वास्को डगामा एक पुर्तगाली, पुर्तगाली थे वो, और उन्होंने ही ये रास्ता डिस्कवर किया।
केरला में जो फिशिंग नेट होती है उसको किस नाम से जाना जाता है? चीना वाली, वी ए एल ए, चीना वाला, वी ए एल ए। और केरला में जो बर्तन होते हैं जिसमें हम मछलियों को फ्राई करते हैं वो होता है चीना चाटी, चीना चाटी, C H double E N A C H A T I. Jallianwala Bagh कहाँ पे हुआ? भारत में, पंजाब के अमृतसर में। डिस्कवरी ऑफ इंडिया किताब किसने लिखी है? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और जो भारत का नेशनल एंथम है, राष्ट्रगान है, जनगण मन, ये किसने लिखा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। ये बेटा आपकी बुक एक्सरसाइज है, ये आपको फिल करना है। आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हैं। जब आप बाहर घूमने जाते हैं तो आप किस प्रकार के ड्रेस पहनना पसंद करते हैं, आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हैं। फ्रॉक है, टी शर्ट है, जो भी आपको पसंद है। आप घर में कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं? हिंदी बोलते हो, हरियाणवी बोलते हो, पंजाबी बोलते हो, आप यहाँ पे लिख सकते हैं। आपका फेवरेट गेम कौन सा है? क्रिकेट है, कबड्डी है, लूडो है, चेस है, आप कोई भी नाम लिख सकते हैं। और आपको किस प्रकार की बुक्स पढ़ना पसंद है आप लिख सकते हैं, मिस्ट्री की, कार्टून की, साइंस की, या कुछ भी जो आपको पसंद है, किस प्रकार की किताबें पढ़ना वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। This is also one more exercise, page number eight. हमें ये बताना है कि भारत में जो लोग हैं वो किस प्रकार प्रेयर करते हैं। तो आपने देखा होगा कि भारत में जो लोग हैं वो भजन गा के प्रेयर करते हैं, मुस्लिम लोग नमाज गाते हैं, और जो क्रिश्चियन लोग होते हैं वो कैरोल्स गाते हैं, C A R O L S, carols गाते हैं। उसके बाद पूजा करने के लिए भारत में जो अलग-अलग लोग हैं पूरा पूजा करने के लिए कहाँ-कहाँ जाते हैं, कुछ मतलब सॉरी शादी वो कैसे करते हैं। तो जैसे मुस्लिम होते हैं वो निकाह करते हैं, वो शादी करने का तरीका क्या है उनका, निकाह के तरीके से वो शादी करते हैं। म-, अ, उसके बाद कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कोर्ट में जाते हैं और वहाँ पे मैरिज करते हैं और वहाँ पे अपना, अ, रजिस्टर कर देते हैं अपने शादी को, कोर्ट में जाके शादी करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मंदिरों में शादी करते हैं। हमें अब भारत के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग वस्त्र पहने जाते हैं। कश्मीर में फिरन एक प्रकार की इनकी ट्रेडिशनल ड्रेस है। आसाम में मखेला एंड चैडोर, ये आसाम की ट्रेडिशनल ड्रेस है। मणिपुर में जो औरतें होती हैं वो फेनेक पहनती हैं। भारत में जो लोग हैं आ-, एक दूसरे से मिलते हैं, अलग-अलग प्रकार के तरीके से मिलते हैं। कोई नमस्ते करके मिलता है, कोई पैर छू के मिलता है। झारखंड में वो एक दूसरे को जोहर कहते हैं मिलने के टाइम, और जो मुस्लिम के लोग हैं वो आदाब कहते हैं, आदाब कहते हैं एक दूसरे से जब वो मिलते हैं। इसी प्रकार भारत में जब, अ, राइस जो चावल है उसको बनाने का तरीका अलग-अलग है। अ, कुछ लोग बिरयानी बनाते हैं और बिरयानी में मीट और सब, सब्जियां डालते हैं। कुछ लोग एग फ्राइड राइस बनाते हैं, कुछ लोग हांडी बिरयानी बनाते हैं। तो इस प्रकार ये आपका एक्सरसाइज है। I hope आपको इस चैप्टर में आपके सभी सवालों का जवाब मिला होगा और आपको समझ भी आया होगा और इजी लैंग्वेज भी लगी होगी। God bless you all.